हाई फ्रेंड्स कैसे हूं आप सब्सक्राइब मेरे इस चैनल में आपका स्वागत करती हूँ आज हम बनानी जा रहे हैं कमल ककडी के चॉप स्टिक्स कमल ककडी को नदुरू भी गहा जाता है बेह भी खा जाता है सिंदी में और इसके आप सब्सक्राइब बना करको बालक में ये फ्राये लेकिन इस तरह से चॉपस्टिक्स बना कर आप ये नया एक्स्टार बना सकते हो जो नई खाने वाले होंगे वह भी उखाएगे बहुत ही टेस्टी बनेगी तो बनाना शुरू करते हैं सब्सक्राइब 200 ग्राम भी इसे कमल कक्री कहा जाता है उसको अच्छी तरह से पील आफ कर लेना है और देखना है कि इसमें मट्टी नहीं हो वह हमें द्यान देना है कि कमल कक्री में बहुत ही मट्टी रहती है अगर मट्टी है तो पहले आप इसे 2 मिनट के लिए गरम पानी में रख आप इसको पहले बाड़ी काट लीजिए यह आप चाहे तो इसे 2 मिनट के लिए बॉयल करके फेल आप उसे ग्रेट कीजिए मैं इसको सीधा चॉपर में डालने वाली तो इस तरह से मैं स्मॉल पीसेस करके इसे चॉपर में डाल दूँगी वह बहुत ही आसान हो जाता है र द्रग का टुकड़ा और शे से साथ लसुन की कलिया ली है और दो हरी मिर्च इसको हम अच्छी तरह से चॉप कर लेंगे चॉप करने से यह बिल्कुल बारिक हो जाएंगे यह देखें कितना अच्छे से बारिक हो गए है इनको अब एक बोल में निकाल देंगे हैं यहां यह दो आलू लिये है मैंने इनको पील आफ कर लिया है अभी हम एक बार आलू यूज कर रहे है पहले इसमें इसको हम ग्रेट करके डालेंगे जैसे लम्स नहीं आए और अची तरह से बाइंडिंग आ जाए यह चोटा प्यास लिया है जिसको मैंने इस तरह से बारिक काट लिया है वह हम इसमें डाल देंगे आफ टीस्पून डालेंगी जीरा नमक डालेंगे स्वाद अनुसार आफ टीस्पून डालेंगे रेड चिली पाउडर पहले ग्रीन चिली भी यूज किया है तो इससाब से आप कम ज्यादा कर सकते हो हौफ टीस்पून डालेंगे अम्चू साला टाले ए अपाउडर नहीं हो चाट मसाला डाले ऑफ टीस्पून चिली ओ झाल ओ टीस पून मिक्स पून इससे अलग ध अलग फ्लेबर आ जाएगा कश्मीर रेचली पौडर इससे कलर अचाएगा दो चमाच हम डाल रहे हैं मैदा गरम मसाला बारी कटा हुआ हरा दनिया यह सब मसालिया मची तरह से मिक्स का लेंगे दो चमाच हम इसमें डालेंगे ब्रेड क्रम्स यह ड्राय ब्रेड क्रम्स है इससे बाहर की कोटिंग जो है बहुत ही अच्छी क्रिस्पी आएगी और फ्राय करने के टाइम इसका टूपने का भी डर नहीं रहेगा इससे यह देखे चॉप स्टिक्स के लिए हमारा यह मसाला बनका तयार हो गया है तो रहा हम ओल से हाथ ग्रीस कर लेंगे और इस तरह से हम एक बॉल लेंगे यह हम चॉप स्टिक बनाने के लिए आइस क्रीम की स्टिक ले रहे हैं इसको अच्छी तरह से डाल के एक चॉप की अच्छे से इनको शेव देंगे इसको अच्छी तरह से दबाना है जैसे फ्राय करने के टाइम यह स्टिक से लेकलना जाए यह देखे और मसाला ज्यादा भी नहीं लेना है कि अंदर से कच्छा रह जाए फ्राय होने के बाद मीडियम हमें बॉल्स लेने हैं इस तरह से हम सारे चॉप स्टिक्स तयार कर लेंगे यह देखे यह हमारे सारे चॉप स्टिक्स तयार हो गए है इसको हम तब तक फ्रिज में लग देते हैं सेट होने के लिए इसको जो है एक अच्छी अलग से सॉस के साथ सर क्या जाता है उसके लिए हमने यहां पे लिया है एक स्पून ओयल एक स्पून हम इसमें डालेंगे बाडी कटा हुआ लसुन और अदरख इनको हलसा सार गोल्डन करेंगे बहुत अच्छी सी कुष्ष्बू आएक ही जब लसुन से हम गैस लो करेंगे और अभी सब सॉस जालेंगे इसमें यहां हम डाल रहे हैं दो चमाज रेड चली सॉस पून इसमें डालेंगे दाक सउया सॉस तू तेबल स्पून डालेंगे सेजवान सॉस तीन चमच हम इसमें डालेंगे टोमेटो केचब यह सब सॉसिस हमें एक साथ अच्छे से मिला देंगे यह जो कमल कप्री के चॉपस्टिक्स हैं यह सॉस के साथ बहुत ही अच्छे लगते हैं यह खटी मीथी तीखी चत्मिये बनेगी है हमारी वन टेबल सून हम इसमें डालेंगे शकर इसे हम स्लोग फ्लेम पे करेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे जैसे शकर अच्छे से मेल्ट हो जाए देखे, दो मिनिट के बाद यह शकर अच्छे से मेल्ट हो गई है, लास्ट में हम इसमें डालेंगे बारी कटा हुआ हारा दनिया, आपने यहां पर नोटिस किया होगा हमने इसमें नमक नहीं डाला है, क्योंकि सभी सॉसेस में नमक रहता ही है, तो इसलिए हमने इसमें नमक इसमें डाला है, सिर्फ स्वीटनेस के लिए हमने यहां पर शकर का इस्तमाल किया है, तो यह हमारी सॉस बनकर तैयार है, इसको हम एज़र डिप भी यूज़ करेंगे, और कोटिंग के लिए भी यूज़ करेंगे, इससे माभी साइट करके रख देते हैं, यहां ने ओएल जाल लिया है, ओएल बिल्कुल गरम ज्याधा नहीं होना चाहिए थोड़ा ही गरम होना चाहिए, और गैस स्लो कर देनी है, और सब स्टिक्स में हमें डाल देनी है, आपने ज्याधा कॉंडिटी में बनाई है, तो एक साथ सर्व नहीं डाल दीज़े, स्मॉल बैचिस में इ आपके घर में अगर गैस रा रहे हैं या इस तरह से पार्टी कुछ है फंक्शन कुछ है तो इस तरह से चॉप स्टिक्स आप तयार करके रख दीजिए सब काने के टाइम पर आप इसे फ्राय कर सकते हो और इसे दो से तीन मिनट बाद आएसे आएसे हम इसका साइड चेंज कर करेंगे यह देखें पांच मिनट के बाद इसे अच्छी तरह से क्रिस्पी होने लगे है और हमने इसे स्लो फ्लेम पर किया है तो अंदर से भी जो कमल करीब कच्छी हमने यूज की थी वह भी पक जाएगी अच्छी तरह से अगर आपको लगड़ा है कि ओयल भी थंड़ा ह कर लगा आपर ऑस इसे मीडियम फ्लेम पर कर ली जिए लेकिन फास्ज़ई नहीं कीज़गा इसको मीडियम फ्लेम पर करी हम अच्छी से प्रिस्पी गोल्ण करेंगे यह दे वी तरह से चॉप स्टिक्स हमारी तैयार हो गई है इसको निकाल देंगे और बाकी का भी इस तरह से हम बैचेस बाकी फ्राय कर लेंगे यह हमारी चॉप स्टिक सिदा तैयार हो गई है अगर गैस ताने वाले हैं इस तरह से सिल्वर फोईल लगा के आप अच्छे से प्रेजन कर सकते हो बहुत ही अच्छे लगेंगे दिखने में अगर में कोई शोटा मोटा फंक्शन है तो भी अच्छे लगते हैं इस तरह से अगर हम सिल्वर फोईल से इसे कवर करेंगे तो इस ट्रिक्स को देटेSeas तो इस तरह से ही आप ग्रीन चत्ड़ने के साथ इसे सफ़र कर सकते हो ऐसे भी खानवे बहुत अच्छे लगते हैं ग्रीन चत्नीके साथ पर आज हम इसे सर्व करें सॉस के साथ, तो इसको हम कोट करेंगे सॉस के साथ तो आज की जनरेशन जो नहीं भी खाती होगी कमल ककडी वो भी ये चॉप स्टिक्स खाएगी, क्योंकि इसको इसको एक चाइनीज ट्रच मिलेगा और दिखते ही खाने का मन करता है ऐसे देखके, यह हमारे मन कर तैयार है कमल कक्री के चॉप स्टिक्स इस तरह से सारे हम कोट कर लेंगे यह कोट भी आप तबी कीजिएगा जब आप इसे सर्व करने वाले हो तो यह क्रिस्पी ही रहेंगे इसे हम सर्व कर रहे हैं यह खटी मीठी चटनी के साथ और गार्निश करेंगे बारी कटे हुए हरे दनिये के साथ तो देखते ही खाने का दिल कर रहा है कि नहीं यह रेस्पी आप जरूर ट्राय करके देखिए और कमेंड बॉक्स में बताईए का आपको यह कैसी लगी पसं के लिए दन्यवाद